लास्ट वीडियो में हमने फ्रेग्मेंटेशन पढ़ लिया तो अगला टॉपिक शुरू करते हैं विद स्पोर फॉर्मेशन की थूरू रिप्रोड़क्शन होता है फर्न, मौस, पंजाई ऐसे प्लांट्स में जो रिप्रोड़क्शन होता है वो होता है स्पोर फॉर्मेशन के थूरू एक सैक के अंदर बहुत सारे स्पोर का फॉर्मेशन होता है जिसको हम बोलते हैं स्पोरेंजियम यह स्पोरेंजियम जब बस्ट होता है यानि कि जब भट इस से इनको देखनी सकते हैं, और यह तब ग्रो करना शुरू करते हैं, जब इनने फेबरेबल कंडीशन नहीं बलता है, यानि कि फेबरेबल इनके लिए जो टेमप्रेचर होता है, वो ऑप्टिमम एक लेवल तक इनने टेमप्रेचर चाहिए, और मॉइस्चर चाहिए, इनक इस एक माइक्रोसकोपिक ऑर्गिनिजम है, जिसे हम नेकेट आइस से नहीं देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा माइणिट होता है, तो इसमें जो रिप्रोडक्शन होता है, वो होता है बड़िंग के थूरू, और इसमें क्या होता है, इसमें बल्ब के तरह से प्रोजेक में प्लांट सेल में यह ग्रोव कर जाता है तो यह होता है बड़िंग से रिप्रोडक्शन का प्रोसेस